तमिलनाडु में बिहारियों के खिलाफ हुई कथित हिंसा का जो मामला शुरू में Law and order यानी कानून व्यवस्था के खराब होने का लग रहा था, वो अब राजनीतिक हो गया है। पहली बार तमिलनाडु के CM MK Stalin ने मामले पर खुलकर बयान दिया और सीधे-सीधे बीजेपी पर फेक न्यूज़ फैलाने के आरोप लगाए। बीजेपी पर फेक न्यूज़ फैलाने के आरोप लगाने के इस मामले में स्टालिन को Bihar के CM Nitish Kumar की पार्टी Janta Dal United का भी साथ मिला है। पूरे मामले पर यह खबर लिखे जाने तक बीजेपी का कोई रिएक्शन नहीं आया, लेकिन स्टालिन ने बीजेपी पर जो आरोप लगाया वो बेहद गंभीर है। पूरी बात बताते हैं आपको तसल्ली से इस स्टोरी में, लेकिन सबसे पहले ऐसी ही स्टोरीज के लिए आप Uncut को फेसबुक, यूट्यूब और इंस्टाग्राम पे सब्सक्राइब और फॉलो जरूर कर लीजिएगा। तमिलनाडु के CM स्टालिन का आरोप है कि बिहारियों पर उनके राज्य में हुए कथित हमले को लेकर नॉर्थ इंडिया के BJP नेताओं ने कथित तौर पर फेक न्यूज़ फैलाया। उनका कहना है कि BJP ने ऐसा विपक्षी एकता की चर्चा गर्म होने के बाद किया। दरअसल 1 मार्च को स्टालिन का बर्थडे था। उनके इस बर्थडे सेलिब्रेशन में विपक्षी पार्टियों के कई बड़े चेहरे शिरकत करने पहुंचे थे। इनमें कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से लेकर यूपी के former chief minister Akhilesh Yadav मौजूद थे। सेलिब्रेशन में पहुंचने वालों में जम्मू कश्मीर के फॉर्मर CM फारूक अब्दुल्ला से लेकर Bihar के डिप्टी CM तेजस्वी यादव भी मौजूद थे। स्टालिन के इस बर्थडे सेलिब्रेशन के दौरान सभी विपक्षी पार्टियों के साथ आने और BJP को 2024 में उखाड़ फेंकने की बात हुई। इसी का हवाला देते हुए अपने आरोपों में वो कह रहे हैं कि इसके बाद नॉर्थ इंडिया के BJP नेताओं ने फेक न्यूज़ फैलानी शुरू कर दी। स्टालिन का दावा है कि विपक्षी एकता को कमजोर करने के लिए इस तरह से BJP नेताओं द्वारा फेक न्यूज़ फैलाई गई। Bihar के CM Nitish Kumar की पार्टी ने भी स्टालिन के ताल से ताल मिलाते हुए BJP पर इसी तरीके के आरोप लगाए। जेडीयू का आरोप है कि इस तरह से फेक न्यूज़ फैलाकर BJP दो राज्यों के बीच दरार डालना चाहती थी ताकि विपक्षी एकता को कमजोर किया जा सके। वैसे विपक्षी एकता इस चुनाव से पहले पत्रकारों का एक फेवरेट टॉपिक है। इस पर अभी तक मैंने दो स्टोरीज की है, उनका लिंक मैं आपको इस स्टोरी के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ यूट्यूब पोस्ट के। लेकिन अभी तक इस स्टोरी का फुल फोकस BJP पर लगे फेक न्यूज़ फैलाने के आरोप पर है। तो लौटते हैं इस स्टोरी के ऊपर। जेडीयू का यह भी कहना है कि BJP Bihar और तमिलनाडु के बीच दरार फैलाने में फेल हो गई। पार्टी का दावा है कि तमिलनाडु में बिहारियों पर हमले के किसी दावे में कोई सच्चाई नहीं है। आगे की जानकारी देते हुए जेडीयू की तरफ से कहा गया कि Bihar की एक टीम इस मामले की पड़ताल करने तमिलनाडु गई थी। वहां की सरकार ने भी इस मामले की जांच की और अगर इन दावों की माने तो इन तमाम तरह के जांच पड़ताल में ऐसे किसी हमले की घटना का पता नहीं चला है। स्टालिन ने तो ये तक कहा कि जब उन्हें ऐसी घटनाओं से जुड़े आरोपों का पता लगा तो उन्होंने इसकी पड़ताल करवाई। पड़ताल के बाद उन्होंने Bihar के CM Nitish Kumar को बताया कि उनके राज्य में किसी भी बिहारी के साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तमिलनाडु के CM ने यह भी कहा कि राज्य के डीजीपी ने मामले पर एक डिटेल्ड स्टेटमेंट दिया है।
साथ ही ये भी बताया कि बिहार की एक टीम उनके राज्य में जमीनी पड़ताल के लिए आई थी। जमीनी हालात देखने के बाद बिहार से आई टीम संतुष्ट होकर वापस लौटी। इन तमाम दावों के बीच पहला मौका है जब स्टालिन ने सीधे बीजेपी का नाम लिया और इस पार्टी पर फेक न्यूज़ फैलाने के आरोप लगाए। जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक मार्च को उनका जन्मदिन था, इस मौके पर तमाम बड़े विपक्षी नेता पहुंचे थे। इस मौके पर स्टालिन ने बिना किसी शर्त विपक्षी पार्टियों के एक साथ आने और बीजेपी को 2024 में हराने की अपील की। उनका कहना है कि इसके ठीक बाद कथित तौर पर बिहारियों पर हमले की फेक न्यूज़ फैलाने का जो ये कार्यक्रम है वो शुरू हो गया। स्टालिन जिसे फेक न्यूज़ बता रहे हैं वो जानकारी किसी जंगल की आग की तरह फैल गई थी, लेकिन बिहार के CM Nitish Kumar के एक ट्वीट के बाद तमिलनाडु पुलिस ने तुरंत एक्शन लिया। पुलिस ने दनादन बयान जारी किए। मामले की गंभीरता को देखते हुए तमिल बोलने वाली पुलिस हिंदी में स्टेटमेंट देने लगी। इसी तत्परता का नतीजा था कि मामले ने तूल नहीं पकड़ा और यह शांत हो गया। इस मामले पर ट्वीट और रिपोर्ट करने वाले कई लोगों पर एफआईआर दर्ज की गई है। जिन पर एफआईआर दर्ज की गई उनमें बीजेपी नेता से लेकर मेन स्ट्रीम मीडिया वाले और यूट्यूबर्स शामिल हैं। इस तरह के एफआईआर तमिलनाडु से लेकर बिहार पुलिस तक ने दर्ज किए हैं। जिन पर ये एफआईआर दर्ज हुए हैं उनमें से कईयों ने अपने ट्वीट्स डिलीट कर दिए हैं, वीडियोस डिलीट कर दिए हैं। देखने वाली बात होगी कि पुलिस आगे क्या कार्रवाई करती है। फिलहाल ऐसी ज़रूरी स्टोरीज के लिए आप देखते रहिएगा Uncut. मेरा नाम है तरुण।